Hello दोस्तों, स्वागत है और एक नए वीडियो में। दोस्तों, अगर आपकी शादी हो गई है और अभी तक आपने अपना marriage certificate नहीं बनवाया है तो आप ऑनलाइन अप्लाई करके अपना marriage certificate बना सकते हैं। जैसे ही आपका marriage certificate बन जाएगा, वो आपके घर के एड्रेस पर आ जाएगा बाय पोस्ट। इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ, आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं और किन किन डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता पड़ सकती है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और भी इसी तरह से जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में ब्राउज़र ओपन कर लेना है और सर्च करना है नेशनल पोर्टल ऑफ इंडिया। जैसे ही आप सर्च करते हैं नेशनल पोर्टल ऑफ इंडिया, तो आपके सामने जो पहली जो वेबसाइट दिख रही है वो वेबसाइट पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप इंडिया गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाते हैं। उसके बाद आपको यहाँ सर्च का एक ऑप्शन दिख रहा है, इस सर्च वाले पे आपको marriage certificate online apply आप लिख के आपको सर्च, जैसे ही आप marriage certificate apply लिख के सर्च करते हैं, उसके बाद आपको नीचे बहुत सारा स्टेट का नाम शो हो रहे होंगे कि आप किस स्टेट से हैं। आप, आप जिस स्टेट से आप उस स्टेट पे अपना क्लिक करके marriage certificate apply कर सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं बहुत सारे स्टेट का नाम दिया हुआ है, जैसे राजस्थान है, नीचे स्क्रॉल करके आप देख सकते हैं दिल्ली है, गोवा है। तो आपको अपना स्टेट का नाम सेलेक्ट करके देख लेना है कि कौन सा स्टेट में है। यदि फर्स्ट वाले पेज पे आपको नहीं दिख रहा होगा तो आप नेक्स्ट पे क्लिक करके सेकंड पेज पे जाकर देख सकते हैं। यदि आपको नहीं मिलेगा आपका स्टेट का नाम तो आपको न्यू मैरिज रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप न्यू मैरिज रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हैं, आपको अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा और कॉरपोरेशन का आप कौन से कॉरपोरेशन म्यूनसिपलिटी से आते हैं तो आप अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे सबमिट पे क्लिक करते हैं उसके बाद आपको जनरल इंफॉर्मेशन फिल करने के लिए बोला जाएगा, एप्लीकेशन इंफॉर्मेशन। तो जनरल इंफॉर्मेशन में आप रजिस्ट्रेशन यूनिट में मेन ऑफिस को सिलेक्ट करना है। उसके बाद अपना बाउंड्री जो सेलेक्ट किए थे म्यूनसिपलिटी वो है आपका, आपका स्ट्रीट फिल करना है, लोकेलिटी आपको फिल कर देना है, आप कौन से लोकेलिटी से है, सिटी, डेट ऑफ मैरिज किस दिन आपका शादी हुआ था डेट को फिल करना है, वेन्यू को अपना सेलेक्ट कर लेना है कि आपका जो मैरिज हुआ था कहाँ हुआ था, फंक्शन हॉल में हुआ था या फिर रेसिडेंस में हुआ था, आपका जिस जगह पे हुआ था आपको सेलेक्ट कर लेना है। मैरिज फी पे आपका जीरो ऑलरेडी रहेगा, पहले से आपको रहने देना है। प्लेस ऑफ मैरिज आप कहाँ मैरिज किए थे। उसके बाद आपको मैरिज का एक फ़ोटो अपलोड करना है। मैरिज का फ़ोटो अपलोड करने के बाद आप ब्राइड ग्रूम इंफॉर्मेशन मतलब दूल्हा दूल्हा का डिटेल्स आपको यहाँ फिल करना है। फुल नेम आपको फिल करना है, मिडिल नेम, लास्ट नेम, उसको दूल्हे का पापा या मदर्स का नाम को फिल करना है। रिलीजन्स को आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद आप एज ऑफ एज आपको सेलेक्ट कैलकुलेट करके निकाल लेना है कि कितना दिन, कितना साल, कितना मंथ हुआ था। आप उसको ध्यान से कैलकुलेट करके निकालने के बाद आप यहाँ फिल कीजिएगा। उसके बाद एक फ़ोटो अपलोड करना है। फ़ोटो अपलोड करने के बाद आपको अनमेरिड पे नीचे सेलेक्ट कर देना कर देना है status at the time marriage, उस टाइम आप अनमेरिड थे। उसके बाद आपको आधार नंबर फिल करना है, residence address, street, locality, city, office address, phone number, occupation, email, आपका एजुकेशन क्वाली क्वालिफिकेशन क्या है आप अपना फिल कर लीजिएगा। उसका नेशनलिटी पे आप इंडिया रहने दीजिएगा। उसका नीचे आप देख सकते हैं यदि आप हैंडीकैप है, दूल्हा यदि हैंडीकैप है तो आपको हैंडीकैप पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आ जाता है आपका ब्राइड इंफॉर्मेशन, दुल्हन का इंफॉर्मेशन आपको यहाँ फुल करना है। दुल्हन का पूरा फुल नेम आपको यहाँ लिख देना है, फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम। उसके बाद उसके पापा या मदर्स का नाम, रिलीजन उसका लिख देना है, कौन सा रिलीजन आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसका जिस तरह दूल्हे का आप एज कैलकुलेट करके निकाले थे उस तरह दुल्हन का एज को कैलकुलेट करके निकाल के यहाँ फिल कर देना है, ईयर और मंथ। उसका दुल्हन का एक फ़ोटो अपलोड करना है, इसको भी आपको अनमेरिड करना है। दुल्हन का Aadhaar number, residence address, street, locality address भर देना, city, office address, phone number, occupation दुल्हन क्या करती है, ईमेल, दुल्हन का क्वालिफिकेशन क्या है, नेशनलिटी इंडिया रहना है। यदि आप यहाँ नीचे फिर देख सकते हैं यदि दुल्हन हैंडीकैप है, दिव्यांग है तो आप हैंडीकैप पे क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आपको फॉरवर्ड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप फॉरवर्ड पे क्लिक करते हैं आपको विटनेस इंफॉर्मेशन, विटनेस इंफॉर्मेशन आपको फिल करने के लिए बोला जाएगा। दुल्हन का दो विटनेस लगेगा और दूल्हा का भी दो विटनेस लगेगा। देख सकते हैं ब्राइड ग्रूम साइड विटनेस, मतलब ब्राइड दुल्हन की तरफ से विटनेस को आप यहाँ फिल करना है। विटनेस का नाम, विटनेस का फादर्स का नाम, विटनेस का आधार नंबर, विटनेस क्या करता है और रिलेशन क्या लगते हैं दूल्हे का विटनेस, उसका बाद उसका एज और एक विटनेस का एक फ़ोटो अपलोड करना है। उसका विटनेस का एड्रेस फिल करना है। सेकंड विटनेस सेम उसी तरह है, नेम, उसके बाद उसके पापा का नाम, आधार नंबर, ऑक्यूपेशन क्या करते हैं, क्या रिलेशन लगते हैं, एज और उसका भी एक फ़ोटो अपलोड करने के बाद आप ब्राइड साइड विटनेस, आप दुल्हन की तरफ से दो विटनेस का डिटेल्स फिल करना है, फुल नेम, उसके बाद उसका पापा का नाम, आधार नंबर, ऑक्यूपेशन क्या करते हैं, रिलेशन क्या लगते हैं, एज, उसका बाद विटनेस का एक फ़ोटो सेम इसी तरह सेकंड विटनेस पे इसका फिल करना है। उसका बाद एक फ़ोटो अपलोड करना है और एड्रेस। उसके बाद आपको फॉरवर्ड पे क्लिक कर देना है। जैसे आप फॉरवर्ड पे क्लिक करते हैं उसके बाद आपको कॉमन डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। सब मैरिज इनविटेशन कार्ड को आपको अपलोड करना है। उसके बाद मेमोरेंडम ऑफ मैरिज एक, एक कॉपी फ़ोटो अपलोड करना है, मैरिज कार्ड का फ़ोटो अपलोड करना है। उसके बाद ब्राइड ग्रूम और ब्राइड दुल्हन की तरफ से और दूल्हा की तरफ से एक एज प्रूफ आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। तो एज प्रूफ में आप देख सकते हैं यहाँ बहुत सारे ऑप्शंस हैं। School leaving certificate, birth certificates, divorce certificate, आप किसी भी एक सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हैं। उसका दूल्हा और दुल्हन का दोनों तरफ अपलोड कर दीजिएगा। उसके बाद आपको एक उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके आना है और आपको चेक बॉक्स पे क्लिक करके आपको फॉरवर्ड कर देना है। जैसे ही आप फॉरवर्ड कर दीजिएगा आप आपका marriage certificate एप्लीकेशन अप्लाई हो जाएगा ऑनलाइन। कुछ दिन वेट करने के बाद जब आपका marriage certificate बन जाएगा तो आपके मोबाइल नंबर या ईमेल में मैसेज आ जाएगा। आप उसके बाद डाउनलोड कर सकते हैं या बाय पोस्ट आपके आधार कार्ड में जो एड्रेस दिया हुआ रहेगा उस एड्रेस पे बाय पोस्ट आपके घर तक पहुंच जाएगा। यह वीडियो आपको कैसी लगी comment करके बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।